नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे कैलाशनाथ तांत्रिक जी के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको दुश्मन को दोस्त बनाने के उपाय के बारे में बताएंगे। दोस्तों, कभी-कभी ऐसा होता है कि आपके दुश्मन बढ़ जाते हैं और आपको कुछ समझ नहीं आता, क्योंकि वह आपको इतना परेशान कर देते हैं कि आप अपनी तरक्की की राह भूल जाते हैं। दोस्तों, ऐसे में आपको ऐसे में आपको एक ऐसा उपाय करना चाहिए जिससे कि वह सभी दुश्मन आपके दोस्त बन जाएं। अगर आपके साथ भी कुछ ऐसी परिस्थिति घट रही है कि आपके दुश्मन आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, तो आप उनको अपना दोस्त बना सकते हैं सिर्फ एक सरल से उपाय से। दोस्तों, अगर आप यह उपाय जानना चाहते हैं, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं दुश्मन को दोस्त बनाने के इस उपाय के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपनी छत पे एक कागज़, एक काला या लाल कलर का स्केच पेन और दो लौंग लेकर एक आसन लगा के बैठ जाना है। उसके बाद आपको कागज़ पर अपना और अपने दुश्मन का दोनों का नाम लिखना है। मान लीजिए आपके दुश्मन का नाम है रामेश्वरम। ये देखिए कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ जोड़ का निशान लगाना है और फिर अपना नाम लिखना है। मान लीजिए आपका नाम है श्याम। आपको इस तरीके से अपने दुश्मन का नाम, फिर जोड़ का निशान और फिर अपना नाम लिखना है। फिर आपको इस लौंग को अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमाकर इसके बीच में रख देना है और फिर इसे अच्छी तरह फोल्ड कर देना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से। उसके बाद इसे अपने हाथ पे रख के इस मंत्र का जाप करना है। दोस्तों, इस मंत्र का जाप करने से पहले आपको अपने दुश्मन का चेहरा अपने मन में याद रखना है, यानी कि आपको रामेश्वरम का चेहरा अपने मन में याद रखना होगा। उसके बाद आपको यह मंत्र का जाप करना है। मंत्र है ओम काम अमुक मम फट फट स्वाहा। दोस्तों, अमुक के स्थान पे आपको अपने दुश्मन का नाम लेना है, यानी कि रामेश्वरम का नाम लेना है। जाप पूर्ण होने के बाद आपको यह कागज़ खोलना है और इसमें से एक लौंग आपको अपने दुश्मन के घर के बाहर फेंकानी है, यानी कि आपको रामेश्वरम के घर के बाहर फेंकानी है। और ये एक लौंग दोबारा इसमें रख के बहते हुए पानी में आपको ये बहा देना है। दोस्तों, बस आपका काम 24 घंटे के अंदर स्टार्ट हो जाएगा, 24 घंटे के अंदर शुरू हो जाएगा। वह व्यक्ति जो आपका दुश्मन है, जो आपको तंग करता है, परेशान करता है, वह आपका हमेशा के लिए दोस्त बन जाएगा। धीरे धीरे वह आपसे खुद दोस्ती करेगा और आपको परेशान करना छोड़ देगा। दोस्तों, अगर इस टोटके को आप करना चाहते हैं और इसमें करने में कोई दिक्कत या परेशानी आती है या फिर कोई भी शंका है आपको, कोई भी प्रश्न है तो आप हमारे कैलाशनाथ तांत्रिक जी से संपर्क कर सकते हैं, वह आपकी सहायता ज़रूर करेंगे। उनसे संपर्क करने के लिए आपको स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करना है और अपनी समस्या का समाधान जानना है। जय माता दी।